नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों आज की क्लास में हम पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 का पार्ट दो पढ़ने वाले हैं। भाग दो आज हम पढ़ने वाले हैं और इसका पार्ट वन हम ऑलरेडी पढ़ रखे हैं। तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखा तो प्लीज़ आप एक बार जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही सरल और आसान भाषा में मैंने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के सभी धाराओं को आपको बताने की कोशिश की है। और ये इतनी सरल भाषा में आपको ना कहीं बुक में मिल पाएगी, ना इंटरनेट या यूट्यूब में, तो प्लीज़ आप उसे एक बार ज़रूर देखिएगा। और आज के क्लास में हम पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को टोटली ख़त्म कर देंगे, ये लास्ट क्लास होगा, तो प्लीज़ आप इसे भी लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन समय मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पे दोस्तों आप हमसे जुड़ जाएगा, हम यहाँ पर रोजाना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं और क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ, अन्य तरह के वीडियोस आपको इंस्टा मोजो पर मिल जाते हैं, आप यहाँ पर जाके उसे परचेज कर सकते हैं। देखिए पार्ट वन में हमने धारा दस तक पढ़ लिया है, तो आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। धारा 11 से हम आज का क्लास स्टार्ट करेंगे। धारा 11 में क्या है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की धारा 11 की हम बात करें। धारा 11 में नमूने लेने की शक्ति एवं इनकी प्रक्रियाएं, ठीक है, किस तरह से नमूना लिया जा सकता है, कैसी प्रक्रियाएं होंगी, ये है धारा 11 में। चलिए थोड़ा सा देखते हैं। देखिए पूरी शक्ति किसके पास है, केंद्र सरकार, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, केंद्र सरकार या उसके द्वारा सशक्त किसी भी व्यक्ति, मतलब केंद्र सरकार ही तय करेगी कि किस व्यक्ति को हम इस कार्य के लिए चयन करेंगे, चुनेंगे। तो केंद्र सरकार या उसके द्वारा सशक्त किसी भी व्यक्ति को कारखाने, परिसर या अन्य स्थान से वायु, जल, मृदा या अन्य पदार्थ के नमूने लेने की शक्ति होगी। तो ये है धारा 11। अब आगे बढ़ते हैं, धारा 12 में हम देखते हैं, ये है पर्यावरण प्रयोगशालाएं। एक या एक से अधिक पर्यावरण प्रयोगशाला की स्थापना की जा सकती है धारा 12 के तहत। सिंपल सी बात है, यदि काम छोटा है तो एक प्रयोगशाला और कार्य इतना बड़ा है कि एक से अधिक उस प्रयोगशाला की मदद करने के लिए अन्य और प्रयोगशाला की स्थापना अगर करना पड़ा तो वो भी किया जा सकता है। यही सारी बात इसमें लिखी हुई है। केंद्रीय सरकार राजपत्र में अधिसूचना द्वारा एक या अधिक पर्यावरण प्रयोगशाला की स्थापना कर सकेंगी। तो ये है धारा 12। अब आगे बढ़ते हैं, धारा 13 की ओर देखते हैं। ये है धारा 13, इसमें क्या बात कही गई है, सरकारी विश्लेषक। तो सरकारी जो विश्लेषक होंगे वो किस तरह से चुने जाएंगे, ये बात कही गई है धारा 13 में। केंद्रीय सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचना द्वारा निर्धारित योग्यता के आधार पर हवा, पानी, मिट्टी या अन्य पदार्थ के नमूनों के विश्लेषण के लिए विश्लेषक नियुक्त कर सकेगा। ठीक है, मतलब केंद्र सरकार ये तय करेगा कि हवा, पानी, मिट्टी, ये सा, सारी चीज़ों का जो है ध्यान कौन रखेगा, नमूना का जो है विश्लेषण कौन करेगा, इसके लिए जो विश्लेषक की नियुक्ति करना होगा ये भी केंद्र सरकार ही करेगा। तो ये धारा तेरह में। धारा चौदह में क्या है, सरकारी विश्लेषकों की रिपोर्ट। तो ये जो रिपोर्ट देंगे इनके बारे में कुछ चीज़ कही गई है धारा चौदह में। एक सरकारी विश्लेषक के द्वारा हस्ताक्षरित किसी भी दस्तावेज को इस अधिनियम के तहत किसी भी कार्यवाही के तथ्यों के सबूत के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब ये लोग जो भी रिपोर्ट देंगे उनको हंड्रेड परसेंट सही माना जाएगा और कोई भी कार्यवाही जब भी होंगी तो इसे सबूत के तौर पर इस्तेमाल ज़रूर किया जा सकेगा। तो ये है धारा चौदह। अब आगे बढ़ते हैं, धारा पंद्रह में कौन सी बात है? अधिनियम के प्रावधानों और नियमों, आदेशों और निर्देशों के उल्लंघन के लिए जुर्माना। अगर आप अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन करते हैं तो आपको किस तरह से जुर्माना लगाया जा सकता है, ये बात इसमें कही गई है। जो कोई भी इस कानून का पालन नहीं करेगा, इस अधिनियम का उल्लंघन करेगा, उसे पाँच साल तक, ठीक है, यहाँ पे तक लगा हुआ है, मतलब मैक्सिमम पाँच साल का कारावास और एक लाख रुपए तक का जुर्माना, ठीक है, पाँच साल तक का कारावास और एक लाख रुपए तक का जुर्माना, और ये दोनों भी दिया जा सकता है। और साथ ही अगर उल्लंघन आगे आप करते ही रहेंगे तो हर दिन के लिए पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। पाँच हज़ार रुपये पर डे का जुर्माना भी आ, आपको आगे लग सकता है। धारा सोलह देखते हैं। धारा सोलह में क्या है? कंपनियों द्वारा अपराध। यदि कोई अपराध किसी कंपनी के द्वारा किया जाता है तो किन किन लोगों को दंड का भागीदार माना जाएगा, ये बात इसमें कही गई है। इस अधिनियम के तहत यदि किसी भी अपराध एक कंपनी के द्वारा किया जाता है तो कंपनी से जुड़े ऐसे सभी लोग दोषी माने जाएंगे जो अपराध के समय कंपनी के संचालन से जुड़े थे। मतलब जो भी लोग कंपनी से जुड़े थे और उनको पता था कि हम अपराध कर रहे हैं, जानबूझकर वो अपराध कर रहे हैं अगर, तो उन सबको दोषी माना जाएगा और उनके विरुद्ध उचित कार्यवाही भी की जाएगी। लेकिन इसमें कंडीशन भी है, यदि ऐसे व्यक्ति को जो साबित कर दे, यदि ऐसा कोई व्यक्ति जो साबित कर दे कि उसे कंपनी के अपराध की जानकारी नहीं थी, उसके पीठ पीछे सारा काम हो रहा था, तो उसे दंड का भागीदार नहीं माना जाएगा, वो निर्दोष होगा। ठीक है, तो ये है धारा सोलह। आगे बढ़ते हैं। अगर ये अपराध सरकारी विभाग द्वारा किया जाता है तो तब कैसे किनको किनको दंड दिया जा सकता है, ये भी हम देखते हैं। इस अधिनियम के तहत यदि अपराध सरकार के किसी विभाग द्वारा किया गया हो तब विभागाध्यक्ष को दोषी माना जाएगा। ठीक है, विभाग के अध्यक्ष को दोषी माना जाएगा और उसके विरुद्ध कार्यवाही की जाएगी। लेकिन इसमें भी कंडीशन है, अगर विभागाध्यक्ष को ये नहीं पता था, नहीं पता रहा होगा कि उनके पीठ पीछे कोई गलत कार्य कर रहा है, या ये साबित कर दे कि अपराध की उनको जानकारी नहीं दी, तो इनको भी दोषी निर्दोष माना जाएगा और दोषी करार नहीं दिया जाएगा, इनको दंड का भागीदार नहीं माना जाएगा। धारा अट्ठारह में है की गई कार्रवाई का संरक्षण, जो भी कार्रवाई करेंगे उनको संरक्षण दिया गया है धारा अट्ठारह में, तो इसमें कुछ खास बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, धारा उन्नीस देखते हैं, अपराधों का संज्ञान मतलब विचार। तो इसमें कुछ टर्म्स आपको समझ नहीं आएंगे तो मैं आपको बता दूंगा। कोई भी न्यायालय इस अधिनियम के तहत अपराध का संज्ञान, संज्ञान मतलब विचार या हस्तक्षेप कर सकता है। ठीक है, कोई भी न्यायालय इस अधिनियम के तहत अपराध का संज्ञान मतलब विचार या हस्तक्षेप निम्न लोगों के परिवाद मतलब शिकायत पर ही कर सकता है। पहला है कंडीशन, केंद्रीय सरकार या उसके द्वारा निमित्त प्राधिकृत कोई प्राधिकरण, मतलब केंद्र सरकार या उसके द्वारा अधिकृत कोई अधिकारी ही इसका जो है परिवाद के आधार पर इसका संज्ञान कर सकेगा न्यायालय। दूसरा कंडीशन क्या है? ऐसा कोई व्यक्ति जिसने अभिकथित अपराध किया हो, कम से कम 60 दिन पूर्व परिवाद हेतु सूचना केंद्र सरकार या प्राधिकृत अधिकारी की को जानकारी दी है। तो यदि कोई व्यक्ति जो दोषी हो, ठीक है, तो ये भी रिक्वेस्ट कर सकता है सात दिन पूर्व परिवाद हेतु सूचना केंद्र सरकार या प्राधिकृत अधिकारी को देना होगा। तो इस तरह से ये चीज़ कर सकेंगे इन लोग। अब आगे बढ़ते हैं, धारा 20 में क्या बात है? धारा 20 में सूचना, रिपोर्ट या रिटर्न। तो ये क्या चीज़ है? केंद्र सरकार इस अधिनियम के तहत अपने कार्यों के संबंध में समय समय पर किसी भी व्यक्ति, अधिकारी, राज्य सरकार या अन्य पदाधिकारी से रिपोर्ट, विवरण, आंकड़े, लेख मांग सकता है और ऐसे सभी व्यक्ति सरकार की मांग जो है पूर्ति पूर्ति करने के लिए बाध्य होंगे। ये लोग मना नहीं कर सकेंगे, इनको सरकार का जो मांग होगा उसको पूर्ति करना ही पड़ेगा। जो विवरण, जो आंकड़े मांगेंगे इनको देना ही पड़ेगा, ये देने के लिए बाध्य होंगे। ये है धारा 20। धारा 21 क्या है? धारा 3 के तहत गठित प्राधिकरण के सदस्यों, अधिकारियों एवं कर्मचारियों का लोक सेवक, ये विभिन्न तरह के थोड़ा भिन्न तरह के लोक सेवक है और धारा 21 में उतनी कोई खास बात नहीं है, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं होना, सिर्फ एक लाइन में से आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि इसका डिटेल और कहीं मिला भी नहीं। अब आगे बढ़ते हैं, धारा 22 देखते हैं। अधिकारी क्षेत्र की बाधा, ये अधिकार है, सॉरी, अधिकार क्षेत्र की बाधा मतलब अधिकारिता में किस तरह का वर्जन आ सकता है। किसी भी सिविल न्यायालय को केंद्र सरकार या सरकार द्वारा अधिकृत प्राधिकरण या अधिकारी के शक्ति एवं आदेश के संबंध में कोई कार्यवाही करने की अधिकारिता नहीं होगी। मतलब कोई भी जो सिविल न्यायालय है उसको केंद्र सरकार या इसके द्वारा चयनित कोई व्यक्ति हो या प्राधिकरण हो, इनके शक्ति के आदेश के संबंध में कोई कार्रवाई करने की अधिकारिता नहीं होगी। यह धारा 22 में। धारा 23 है शक्ति सौंपने का अधिकार, ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। सब शक्ति सौंपने का अधिकार यह है केंद्र सरकार द्वारा शक्ति और कृत्यों को प्रत्योजन, यहाँ पे एक वर्ड लिखा होगा, इसका मतलब है अपना अधिकार किसी अन्य को सौंपना, ये होता है प्रत्योजन। तो केंद्र सरकार द्वारा शक्ति और कृत्यों को प्रत्योजन करने की शक्ति, मतलब केंद्र सरकार अपनी शक्ति चाहे तो अन्य अधिकारी को दे सकता है, ये है शक्ति सौंपने का अधिकार। धारा 24 है अन्य कानूनों का प्रभाव। अन्य कानूनों का इस अधिनियम में कैसे प्रभाव पड़ सकता है, ये बात यहाँ पे कही गई है। यदि किसी कार्य से ऐसा अपराध गठित होता है जो इस अधिनियम के अधीन और किसी अन्य अधिनियम के अधीन भी दंडनीय है, तो वहाँ दोषी को दंड इस अधिनियम से भिन्न अन्य अधिनियम में, अन्य अधिनियम के तहत दिया जाएगा। यहाँ पे क्या बात कही गई है, कंफ्यूज मत होइएगा।
यदि कोई ऐसा कार्य जो अपराध है इस अधिनियम के तहत 1986 अधिनियम के तहत भी अपराध है, लेकिन किसी अन्य अधिनियम के तहत भी वो अगर सेम चीज़ ही अपराध है तो 1986 पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत उसे दोषी करार नहीं दिया जाएगा। जो पहले से अधिनियम बन रखा है उसके तहत इसे दोषी माना जाएगा और दंड दिया जाएगा। तो ये है धारा 24। आगे बढ़ते हैं, धारा 25 देखते हैं। धारा 25 में है नियम बनाने की शक्ति। तो ये क्या चीज़ है देख लेते हैं। केंद्रीय सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचना द्वारा इस अधिनियम के प्रयोजनों को कार्यान्वित करने के लिए नियम बना सकती है। ठीक है, तो धारा 25 में कौन सी बात है? केंद्र सरकार कैसे नियम बनाएगा? शासकीय राजपत्र में अधिसूचना जारी करके इस अधिनियम को और अच्छे से लोगों के समक्ष कार्यान्वित करने के लिए और नियम बना सकती है। ये है धारा 25। अब आगे बढ़ते हैं धारा 26। ये क्या चीज़ है? इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों को संसद के समक्ष रखा जाना, ये है धारा 26। इस अधिनियम के तहत बनाया गया प्रत्येक नियम बनाए जाने के पश्चात जल्दी से जल्दी यथाशीघ्र संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखा जा सकता है, जब तक वह सत्र में हो, कुल 30 दिन के अवधि के लिए रखा जाएगा। ठीक है, तो ये आंकड़ा आपको याद रखना है। कितने दिन के लिए अवधि के लिए रखा जा सकता है? 30 दिन अवधि के लिए रखा जा सकता है। तो इस तरह ये कंप्लीट हो गया पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। हमने टोटल 26 धाराएं पढ़ ली। ठीक है, टोटल धाराएं हमने पढ़ ली कितने? 26। तो अगर आपने पिछला क्लास नहीं देखा तो वो भी देख लीजिएगा, वहाँ 1 से 10 पढ़े और यहाँ हम पढ़े 11 से लेकर 26 तक। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।